Assalamu alaikum dear students. Today I will discuss William Shakespeare Sonnet 18 Shall I Compare Thee to a Summer's Day? Before starting the video, please subscribe my channel and like the video. Shall I compare thee to a summer's day? क्या मैं आप मैं तुम्हारा कंपैरिजन करूँ गर्मी के एक प्यारे दिन से? इसमें, इस सोनेट में बेसिकली William Shakespeare कंपैरिजन करता है अपने बिलव्ड का गर्मियों के दिनों के साथ। थाउ आर्ट मोर लवली तुम तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, तुम तो गर्मियों के दिनों से भी खूबसूरत हो एंड मोर टेम्परेट टेम्परेट बोलते हैं बेसिकली ना ज़्यादा गर्म, ना ज़्यादा ठंडा। Rough winds do shake rough winds बोलते हैं तूफ़ानी हवाओं को। डू शेक हिला कर रख देती हैं the darling buds of May darling buds कहते हैं खूबसूरत कलियाँ ऑफ मई मई के महीने में। मई के महीने में तूफ़ानी हवाएँ खूबसूरत सी कलियों को, प्यारी सी कलियों को हिलाकर रख देती हैं। एंड समर्स लीज अब बेसिकली जो वर्ड लीज है इट्स मीन्स कमिटमेंट यानी मुआहिदा। Hath all too short a date इसका ओवरऑल मतलब ये है कि गर्मी, गर्मियों के दिन तो बहुत ज़्यादा कम होते हैं, यानी गर्मी तो बहुत कम दिनों के लिए आते हैं, गर्मी का मुआहिदा तो बहुत ज़्यादा कम है। समटाइम्स टू हॉट बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा गर्म the eye of heaven eye of heaven का मतलब है सूरज, सन को कहा गया आई ऑफ हेवन शाइन बाज़ औक़ात सूरज की शुआएँ बहुत ज़्यादा चमकती हैं, ये बहुत ज़्यादा गर्म होती हैं। एंड ऑफन और अक्सर is his gold complexions dimmed और अक्सर इसकी शुआएँ क्या होती हैं? डिम्ड होती हैं, यानी मध्यम होती हैं। अब बहुत ज़्यादा खूबसूरत लाइन William Shakespeare बयान करता है and every fair from fair हर खूबसूरत चीज़, हर खूबसूरत से खूबसूरत चीज़ सम टाइम बाज़ औक़ात डिक्लाइंस डिक्लाइन हो जाती है। खूबसूरत, हर खूबसूरत से खूबसूरत चीज़ को डिक्लाइन ज़रूर होना होता है, यानी हर खूबसूरत चीज़ एक दिन डिक्लाइन ज़रूर होती है। बाय चांस कभी बाय चांस हो सकती है मतलब डिक्लाइन जो है वो बाय चांस हो सकती है, और नेचर्स चेंजिंग या कुदरत के तब्दीलियों से कोर्स अनट्रिम्ड यानी कुदरत में नेचुरली भी वो चेंज हो सकता है, वो खूबसूरती जो है वो डिक्लाइन हो सकती है, डिस्ट्रॉय हो सकती है कि नेचर में कोई चेंज आ जाए, या बाय चांस भी अचानक से भी बाय चांस भी डिक्लाइन, खूबसूरती डिक्लाइन हो सकती है। इसमें William Shakespeare कहना चाह रहा है कि जो ब्यूटी है वो फॉर एवर नहीं रहती, ब्यूटी जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, हर खूबसूरत से खूबसूरत चीज़ जो है वो एक दिन डिक्लाइन हो जाती है, एक दिन डिस्ट्रॉय हो जाती है, एक दिन मर जाती है।
But they but the eternal summer shall not fade लेकिन जो तुम्हारी खूबसूरत खूबसूरत गर्मी है, अभी अपने बिलव्ड से कह रहा है, जो तुम्हारी खूबसूरत गर्मी है शैल not fade ये कभी भी ख़त्म नहीं होगी। सही है? लेकिन ये जो तुम्हारी खूबसूरत गर्मी है, ये कभी ख़त्म नहीं होगी। नो लॉस पोजेशंस ना ही मलकियत आप खोएँगी ऑफ that fair thou awest यानी अपनी चीज़ अपने साथ आप, यानी अपने साथ ही आप लेके जाएँगी, आपकी खूबसूरती ख़त्म नहीं होगी क्योंकि इस पर आपका हक है, आप इस पर मलकियत रखती हैं। नॉर शैल डेथ ना ही मौत ब्रैग थाउ सा लेके जा सकता है wanderest in his shade अपने साय के अंदर, ना ही मौत आपकी खूबसूरती को अपने साय के अंदर लेकर जा सकता है। When in eternal lines when in eternal lines जो इन लाइंस के अंदर जो अटर्नल लाइन है, इसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता। टू टाइम थाउ ग्रोएस्ट ये वक्त के साथ साथ इसकी पॉपुलैरिटी जो है वो बढ़ती चली जाएगी। इसका ये मतलब है, William Shakespeare ये कहना चाह रहा है अपने बिलव्ड से या आ, कोई भी उसका लवली मैन है, फेवरेट मैन है, उससे ही कह रहा है कि ये जो आपकी खूबसूरती है ये वक्त के साथ साथ बढ़ती चली जाएगी, आपकी पॉपुलैरिटी जो है वो ख़त्म नहीं होगी। So long as man can breathe जब तक इंसान सांस लेगा और आइज़ can see और जब तक आँखें देख सकेंगी तब तक आपकी खूबसूरती ख़त्म नहीं होगी। सो लॉन्ग लाइव्स this तब तक ये पोइट्री जो है वो ज़िंदा रहेगी। And this gives life to thee और ये तुम्हें ज़िंदा रखेगी। इन लाइंस में William Shakespeare ये कहना चाह रहा है कि जब तक आप ज़िंदा रहेंगे आपकी खूबसूरती जो है वो ज़िंदा रहेगी, आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जाएगी और जब तक इंसान ज़िंदा, फॉर एग्जांपल आपकी अगर डेथ भी हो जाती है, आप नहीं भी ज़िंदा रहते, आपकी ब्यूटी जो है वो फॉर एवर रहेगी। इसमें William Shakespeare ये कहना चाह रहा है कि अपने जो उसका लवली मैन है या बिलव्ड है वो उसकी तारीफ़ यूँ बयान कर रहा है कि क्योंकि वो उसको पोइट्री में उतार रहा है, अल्फाज में उतार रहा है, तो ये पोइट्री जो है उसकी जितनी भी पॉपुलैरिटी है ये टाइम टू टाइम जो है ग्रोएस्ट करेगी, मतलब ग्रो करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा होती जाएगी, ये ख़त्म नहीं होगी। I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा।